आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि अशिव का विलोम शब्द क्या होता है और इसका अर्थ क्या होता है, और साथ में हम कुछ उदाहरण वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले अशिव का अर्थ समझते हैं। अशिव का अर्थ होता है अशुभ, बुरा, अकल्याणकर या अमंगल। तो अशिव का विलोम शब्द यानी कि विपरीतार्थक शब्द होगा शिव, और शिव का अर्थ होता है कल्याणकारी, कल्याण, मंगल, शुभ या मांगलिक। तो आइए अब हम शिव और अशिव को कुछ उदाहरण वाक्यों से समझें। जैसे कि आप ये कह सकते हैं कि अशिव कार्यों से समाज में अशांति फैल सकती है, तो इसका उल्टा आप कह सकते हैं शिव कार्यों से समाज में शांति और सौहार्द बढ़ता है। या फिर आप कह सकते हैं अशिव वातावरण ने लोगों के मनोबल को प्रभावित किया, या फिर आप कह सकते हैं शिव वातावरण ने लोगों के मनोबल को ऊंचा किया।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।